नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vinu education point में। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का आपका जो सेशन चल रहा है, इससे पहले तीन आपका क्लास हो चुका है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का तीन क्लास आपका हो चुका है और याद रखना आज इस आपका जो है चौथा क्लास है। इसमें आज हम लोग देखेंगे बारह एक दो हज़ार बीस का क्वेश्चन पेपर, ठीक है। बारह एक दो हज़ार बीस का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर ये है, ठीक है। और याद रखना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, यहाँ से आपको आइडिया पता चलेगा कि क्या पढ़ रहे हैं और क्या पढ़ना चाहिए, ठीक है। और याद रखना मिशन वर्दी बैच जो आप लोगों को दिए हैं आठ बजे मॉर्निंग में, सभी लोग उसे जरूर लगाना, ठीक है। वो आपका फ्री ऑफ कॉस्ट है, सभी लोगों को आठ बजे देखना है प्रैक्टिस सेट लगा के कितना स्कोर आ रहा है, ठीक है। एग्जाम से पहले दोस्तों सत्तर प्लस स्कोर करना है, तभी जाके आप सेफ है, ठीक है। और दो बजे आपको क्लास जो रहे हैं जिसमें आपका निचोड़ के साथ हम लोग जीके, साइंस, करंट अफेयर, हिंदी सारा चीज वहां पे दो बजे देखते हैं, ठीक है, ताकि आप लोगों का सत्तर प्लस स्कोर आ सके और आप एग्जाम भी पास कर सके, ठीक है। तो इसीलिए सभी क्लास को आप लोग टाइम टेबल यहाँ पे लगाएंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का आपका जो क्लास आता है ये साढ़े पांच बजे शाम में आता है, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। और ध्यान रखना अगर इसका pdf चाहिए तो pdf आपको मिल जाएगा Telegram चैनल पर, Telegram ज्वाइन करके आप pdf भी ले सकते हैं जिसका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगता है कॉमेंट जरूर करना और इस वीडियो को आप लाइक कर देना। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, क्या पूछ रहा है यहाँ पे करके कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार निम्नलिखित में से कौन राज्य कर है कि करों की वसूली के लिए जिम्मेदार होता है, ठीक है। यानी कि आपसे पूछ रहा है कि कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है, यानी कि अर्थशास्त्र एक पुस्तक है जिसका लेखक कौन है, कौटिल्य है, ठीक है। इसी को बोलते हैं विष्णुगुप्त भी, याद रखना। तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार कह रहा है कि कौन राज्य के करों की वसूली के लिए जिम्मेदार था, तो याद रखना इसका राइट आंसर यहाँ से डी होगा। क्या होगा ये, डी हो जाएगा नागरिक। क्या होगा ये, नागरिक हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है करके किन दो भौतिक राशियों के मात्रक समान है, किन दो भौतिक राशि का जो मात्रक समान है, ठीक है, यूनिट समान है। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, कार्य और ऊर्जा। कार्य और ऊर्जा का क्या होता है आपका भौतिक राशि समान है। कैसे, तो याद रखना कार्य का भी ऐसा यूनिट क्या होता है, जूल होता है, और ऊर्जा का भी ऐसा यूनिट क्या होता है, जूल होता है, ठीक है। इसलिए इसका राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे दोस्तों क्या पूछ रहा है, यहाँ पे मैथ है और एकदम बेसिक मैथ है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि किस टाइप से यहाँ पे मैथ पूछा जा रहा है, ठीक है। इसीलिए आठ बजे क्लास जो करवा रहे हैं आप लोगों को, आठ बजे वाला क्लास जरूर करना, उसमें आपका बेसिक मैथ सारा आपको बताते हैं पूरा डिटेल्स के साथ, ठीक है, ध्यान रखना इसको। और मैथ भी दोस्तों स्कोर करना पड़ेगा, कम से कम आपको दस मैथ पूछेगा तो कम से कम छः सात तो जरूर बनाना पड़ेगा, तभी जाके आपका स्कोर सत्तर प्लस आएगा, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज़ को। देखिए यहाँ पे क्या करा है कि दीवार घड़ी है, क्या यहाँ पे दीवार घड़ी का अंकित मूल्य क्या होगा अगर दोस्तों कह रहा है कि उसका क्रय मूल्य इतना रुपया दे दिया और उस पर कह रहा है कि पाँच प्रतिशत छूट देने के बाद पच्चीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है, ठीक है। सिंपल सी बात है, क्रय मूल्य दे दिया है और आपको यहाँ पे एमपी मांग रहा था दोस्तों, यहाँ पे एमपी मान लेते हैं, डायरेक्ट एक्स मान लेते हैं, ठीक है।
मान लेते हैं एक्स पे दोस्तों ये कितना छूट दे रहा है, ये पाँच प्रतिशत का, तो ये बेच कितना मेरा है पंचानवे प्रतिशत पे, बराबर बट्टे आपका आ जाएगा पंचानवे बट्टे एक सौ, ठीक है, बराबर आपका इधर क्या हो जाएगा, देखिए सीपी, सीपी आपका कितना है तीन सौ अस्सी, और करें आपका जो एमपी हो जाएगा, यानी कि एमपी को जो हम बेचेंगे वो क्या होगा, विक्रय मूल्य, यानी कि आप सीपी को क्या कीजिए बराबर कर लीजिए विक्रय मूल्य के बराबर, ठीक है। यहाँ पे देखिए सीपी तीन सौ अस्सी था, बेच कितना मेरा था तो पच्चीस परसेंट लाभ पर, तो यानी कि एक सौ पच्चीस में से बेचना चाहिए, बट्टे आपका यहाँ से क्या हो जाएगा हंड्रेड, हंड्रेड हंड्रेड आपका यहाँ से कट गया, उन्नीस पंचे पंचानवे, उन्नीस दूना अड़तीस, जीरो पाँच चौके यहाँ से क्या हो गया बीस। देखिए एक सौ पच्चीस गुना चार करेंगे कितना हो गया आपका, एक सौ पच्चीस गुना चार करेंगे पाँच सौ, एक्स बराबर आपको कितना निकल गया पाँच सौ। एकदम बेसिक तरीका है, इसी तरह से आप लोग बनाएंगे, ठीक है। इसका राइट आंसर यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि एक समान गति वाले वेग समय आरेख की ढाल होती है। एक समान गति वाले वेग समान आ, वेग समय आरेख की ढाल अगर पूछे तो याद रखना ये शून्य हो जाएगा। क्या होगा शून्य, ऑप्शन यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है यहाँ पे कर कि यदि दोस्तों टेन एक्स, यहाँ पे टेन अल्फा है, टेन अल्फा बराबर के कॉट बीटा है तो इतना का मान क्या होगा, ठीक है। इसका सॉल्यूशन आप लोग pdf से लेके करेंगे, यहाँ पे ये लंबा हो जाएगा एकदम, ये भी बेसिक है, ठीक है। टेन को यहाँ पे साइन और कॉस में बदल लेंगे, कॉट को भी बदल लेंगे, फिर आपको यहाँ पे मान रख देना है, ठीक है। यहाँ पे जो पाँच का राइट आंसर निकलेगा बी निकल जाएगा, वन माइनस के बट्टे आपका वन प्लस के, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि कौन सा यहाँ पे मेल सही नहीं है, सही नहीं है। देखिए एक साइड आपको जो है औद्योगिक नगर दिया है यानी कि क्षेत्र दिया है, और एक साइड आपको यहाँ पे देश दिया है कि कौन सा देश में स्थित है, ठीक है। ओसाका आपको कहाँ है तो याद रखना जापान में, बिल्कुल सही है। लंकाशायर याद रखना पूछा जाता है, ठीक है, लंकाशायर याद रखना ब्रिटेन में है, ठीक है। सेलम सभी को पता ही आपको जो कहाँ है, भारत में। अब बर्मिंघम याद रखना ये फ्रांस में नहीं है, बर्मिंघम याद रखना ये कहाँ है तो ये भी आपका इंग्लैंड में है, कहाँ पे इंग्लैंड में है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट रहेगा, यहाँ से डी आपका मेल नहीं खाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, क्राइम। क्राइम के लिए सही परिभाषित शब्द है, क्राइम के लिए सही परिभाषित शब्द क्या होता है तो याद रखना ये अपराध, क्या होता है अपराध, क्राइम जो कर लेता है अपराध कर लेता है, ऑप्शन यहाँ से बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं करके निम्नलिखित में से कौन सा संत ईश्वर के निर्गुण एवं सगुण रूपों में आस्था रखते थे। यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन आपका जो है बारह एक दो हज़ार बीस में पूछा गया क्वेश्चन है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज को। इसका जो राइट आंसर होगा आस्था रखते थे पूछ रहा है, तो याद रखना निर्गुण और सदगुण में ये रामानंद, क्या होगा रामानंद हो जाएगा, ऑप्शन से ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे क्या पूछ रहा है करके निम्नलिखित शब्दों में कौन सा दोस्तों यहाँ पे शब्द क्रिया विशेषण है, क्रिया विशेषण है, ध्यान रखेंगे। ये हिंदी का क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर यहाँ से क्या होगा धीरे धीरे, धीरे धीरे आपको याद रखना है, क्रिया विशेषण का उदाहरण है, शब्द है, ऑप्शन सी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है करके निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों को अपनी रुचि की शिक्षण संस्था की स्थापना और प्रशासन करने का अधिकार है। इस टाइप का क्वेश्चन कितना बार आपको बताया है, ठीक है, तो याद रखना इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अनुच्छेद 30 का एक के तहत आपका जो ये अधिकार है, ऑप्शन यहाँ से सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे कह रहे कि संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक को परिभाषित किया गया। धन विधेयक को यहाँ पे परिभाषित जो किया जाता है, याद रखना 110, 110 का भी एक ऑप्शन यहाँ से बी हो जाएगा। और याद रखना कोई धन जो है आ, कोई विधेयक जो है धन विधेयक है या नहीं है, इसका निर्णय कौन लेता है, तो याद रखना लोकसभा का अध्यक्ष लेता है, ठीक है। यानी कि कोई भी धन जो है आ, कोई विधेयक जो आता है पास होता है या लेके आता है तो वो धन विधेयक है या नहीं है, इसका निर्णय ओनली ओनली वन याद रखना लोकसभा का अध्यक्ष लेता है। ये क्वेश्चन आपको कई बार पूछा गया है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, करके मानवों में ध्वनि उत्पन्न होती है, मानव में ध्वनि दोस्तों उत्पन्न होती कहाँ से होती है, याद रखना ये कंठ के द्वारा, ऑप्शन यहाँ से बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे कह रहे कि CO2 में कार्बन की संकरण अवस्था क्या होती है। संकरण अवस्था इसका जो करेंगे तो आपको sp2 निकल जाएगा, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे मैथ है समुच्चय वाला। देखिए ए तथा बी असंयुक्त, यहाँ पे असंयुक्त समुच्चय है, तब ए यूनियन आपका जो है बी का मान क्या होगा। देखिए एन इंटू ए यूनियन आपका यहाँ से बी का मान क्या होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसका इसका जो फार्मूला होता है क्या होता है, ये अगर यूनियन रहे तो ये प्लस होता है इसका, ठीक है। यानी कि आपको क्या हो जाएगा N A N A plus आपका क्या हो जाएगा ये एन एन बी, ठीक है, N A plus N B, ठीक है। ये आपका डायरेक्ट इसका फॉर्मूला होता है, याद रखना। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे करके जब उपयुक्त आवृत्ति का प्रकाश किसी धातु पृष्ठ पर पड़ता है तो इलेक्ट्रॉनों के उत्सर्जन की क्रिया को क्या कहते हैं। इलेक्ट्रॉनों के उत्सर्जन की क्रिया को जो कहते हैं, याद रखना प्रकाश विद्युत प्रभाव, क्या बोलते हैं इसे, प्रकाश विद्युत प्रभाव। ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि इकाई संतुलन बजट, इस क्वेश्चन को ध्यान रखना, ठीक है। ये डायरेक्ट आपका आंसर जो जो कहेगा वही आपका आंसर भी हो जाता है, ठीक है। और इस टाइप का भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। इकोनॉमिक्स का एक क्वेश्चन है, इकाई संतुलित बजट गुणक का तात्पर्य यह है कि अगर करों में एक प्रतिशत के वृद्धि के कारण सरकारी व्यय में एक प्रतिशत बढ़ता है तो राष्ट्रीय आय क्या होगा, तो जितना दोस्तों कर में वृद्धि होगा, अगर सरकारी व्यय में भी उतना वृद्धि होगा तो राष्ट्रीय आय में भी उतना ही वृद्धि होगा। राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, यानी कि एक से एक रुपया से बढ़ेगी, ऑप्शन यहाँ से सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं करके निम्नलिखित में से कौन सी दवा एक पीड़ाहारी है। पीड़ाहारी है, याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, ये यहाँ से जो है आपका सी हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ से सी हो जाएगा, नावल जीन, नावल जीन, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहे कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है गलत है, कौन सा युग्म एक है जो गलत है, तो यहाँ पे छाटेंगे तो देखिए आपको यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए कुंवर सिंह, यहाँ पे कुंवर सिंह कर रहे हैं ना, कुंवर सिंह कहाँ का, कहाँ से दोस्तों अठारह सत्तावन के क्रांति से क्वेश्चन दिया है, ठीक है। और आपको कितना बार बताएं कि अठारह सत्तावन के क्रांति से क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा, ठीक है। तो कुंवर सिंह ये बिहार सही है, लक्ष्मीबाई झांसी से ये भी आपका सही है, नाना साहेब ये अवध से गलत है, ठीक है, ये आपका जो है गलत हो जाएगा, यानी कि सी गलत है। मौलवी अहमदुल्ला फैजाबाद से ये आपका क्या है सही है, ठीक है। तो ध्यान रखना नाना साहब कहाँ से थे, याद रखना कानपुर, कानपुर हो जाएगा, ठीक है, तो यानी कि सी यहाँ से रॉन्ग हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे क्या पूछा है, स्वामी दयानंद के विचार के विचार करें कि जिस पुस्तक में प्रकाशित हुआ था उसका नाम क्या है। अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा रहा है, तो याद रखना सत्यार्थ प्रकाश का पूछे कि पुस्तक के लेखक कौन है, तो याद रखना स्वामी दयानंद सरस्वती, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम पूछे तो याद रखना मूल शंकर, ठीक है, मूल नाम मूल शंकर। चलिए इंग्लिश यहाँ पे है दोस्तों, यहाँ पे ट्रांसलेट करना है यहाँ पे, ठीक है। देखिए यानी कि इंग्लिश में दिया है, हिंदी में ट्रांसलेट करना है। क्या करेंगे कि women learn English faster than men, तो यहाँ पे 20 का राइट आंसर आपको क्या होगा, डी हो जाएगा, ठीक है, डी होगा, यानी कि जो है महिलाएं पुरुष की तुलना में अंग्रेजी जो है जल्दी सीखती है। ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या दिया है यहाँ पे दोस्तों आ, बताना है कि क्या होगा। देखिए करें कि simple sentence from the option given below, ठीक है, करेक्ट करके आपको यहाँ पे सेंटेंस बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे दिया है combine, combine the two of, यहाँ पे the simple sentence यहाँ पे दिया है। देखिए दिस इज माई कोजन, ठीक है, this is my cousin, his name is Raj. तो यहाँ पे जिसका राइट आंसर होगा क्या होगा, ये सी हो जाएगा, this is my cousin Raj, option यहाँ से सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, करे कि निम्नलिखित में से दोस्तों आपको चूज करना है, क्या करना है, चूज करना है। आ, यहाँ पे बताना है एसर्टिव फॉर्म द यहाँ पे फॉलोइंग सेंटेंस, ठीक है, करेक्ट एसर्टिव सेंटेंस में। तो यहाँ पे देखिए shall I ever forget you, और इंग्लिश ओनली रिवीजन करते जाएंगे, रिवीजन भी करते जाएंगे ना तो दो तीन नंबर आपका जरूर सही होगा, तीन चार नंबर आपका जरूर सही होगा, ठीक है। और आठ से दस के आसपास आपको इंग्लिश पूछा जाता है, कभी कभी छः भी रहेगा, दस से ज़्यादा मैक्सिमम टाइम्स नहीं पूछा गया, ठीक है, याद रखना कम से कम तीन चार तो स्कोर करना ही पड़ेगा दोस्तों, इसलिए डेली ओनली रिविजन कीजिए, ठीक है। बीस का राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, बी हो जाएगा, I shall ever I shall never forget you, option यहाँ से बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे करें कि दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार एक और ग्यारह के दशक में भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर है। देखिए सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर पूछ रहा है कौन से राज्य में रहा था जब दो हज़ार ग्यारह के जनगणना किया गया था, यानी कि दो हज़ार एक से ग्यारह के बीच। तो यहाँ पे जो तेरह का राइट, तेईस का राइट आंसर होगा क्या होगा, सी हो जाएगा, मेघालय। मेघालय का दोस्तों जनसंख्या दर जो है वृद्धि सबसे ज़्यादा रहा था, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। और याद रखना दो हज़ार ग्यारह के जनगणना से क्वेश्चन पूछा जाता है, अच्छे से इसको जरूर कवर करना, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहे कि बिहार में वह जिला जहां पर 2001 और 11 की अवधि में सर्वाधिक दशकीय जनसंख्या वृद्धि अंकित की गई है। सर्वाधिक दशकीय जनसंख्या जो अंकित किया गया किस जिला में वृद्धि में, तो याद रखना इसका राइट आंसर मधेपुरा हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, कि यदि किसी गतिशील वस्तु का द्रव्यमान आधा आधा कर दिया जाए, चाल दुगुना कर दिया यानी कि भी दुगुना कर दिया जाए, तो गतिज ऊर्जा क्या होगा। सिंपल सी है, आप लोगों को दोस्तों बनाना है इसको। के ई बराबर आपको क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी यानी कि गतिज ऊर्जा बराबर वन बटे टू एम we square, ठीक है। ये आपका एक आपको मान लेना ये पहला हो गया, ठीक है। दूसरे अब जो टर्म आएगा उसमें क्या कर रही है, तो मास को ये आधा कर देता है, ये आपको मास यहाँ पे आधा कर दिया, ठीक है, और चाल को दुगुना कर दिया, तो ये टू भी आपका ये स्क्वायर हो जाएगा, ये आपका जो वन बटे टू हो गया। अब यहाँ पे देखिए इसको अगर करेंगे तो यहाँ पे अगर करेंगे तो एक बटे आपका क्या हो जाएगा चार गुना ये आपका क्या हो जाएगा, ये एम यहाँ पे कर लेना, ठीक है, एम यहाँ पे हो जाएगा कि यहाँ पे हो जाएगा फोर एम we square, ठीक है, फोर एम we square हो गया। यहाँ से देखिए आपका फोर एम we square हो गया। अगर टू इधर देखिए दो दूना चार इधर हो गया ना, इधर आपका दो दूना चार नीचे में भी हो गया। यहाँ पे देखिए इसको अगर दोस्तों काटेंगे तो ये कट जाएगा, ये एम बी स्क्वायर ओनली निकलता है, एम बी स्क्वायर ओनली निकलता है। यहाँ पे क्या है आपका ये वन बटे टू एम बी स्क्वायर है, कोना कोनी करेंगे गुना तो ये आपको क्या आ जाएगा, तो टू एम बी स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि ये दो गुना हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कॉपी पे इसको बनाएंगे अच्छे से, फॉर्मूला को मान के, फॉर्मूला को रख के आप लोग बनाएंगे इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं करके वास्को डिगामा ने भारत की खोज कब किया था। तो वास्को डिगामा ने देखिए कितना आपको बेसिक क्वेश्चन पूछा गया और आप लोगों को कितना बार बताएं, बेसिक क्वेश्चन किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। अगर बेसिक क्वेश्चन गलती करेंगे तो फिर बहुत दिक्कत होगा, कहे कि बेसिक क्वेश्चन है सभी लोग बनाएगा, एक भी आपको गलती कर देंगे तो आप लाखों बच्चा से जो है पीछे चले जाएंगे। इसलिए ईजी क्वेश्चन को पूरी तरह से कवर में रखना है, ठीक है। कहे कि पचास क्वेश्चन आपको ऐसा पूछा जाएगा कि आपको बनेगा और सब बनाएगा उसको, ठीक है। यहाँ पे देखिए वास्को डिगामा भारत की जो खोज किया था कब किया था, तो याद रखना चौदह सौ अंठानवे में। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, सी आपका करेक्ट हो जाएगा। और ये पहली बार कहाँ आया था, तो याद रखना कालीकट आया था केरल में, कालीकट केरल में। और इसका स्वागत जो किया था किसने, तो जमोरी नामक शासक ने वहां पे किया था, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे करके prefix out of the prefixes given below, ठीक है। यहाँ पे बताना क्या होगा, देखिए एबिलिटी, एबिलिटी का यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो सत्ताईस का राइट आंसर आपको इन हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है करके जब औसत उत्पाद जो है अधिकतम है, जब औसत उत्पाद यहाँ पे करे कि अधिकतम है तो एक कारक बताना है कि सीमांत उत्पादक, देखिए एक कारक का सीमांत उत्पाद क्या होगा, तो अट्ठाईस का राइट आंसर यहाँ से सी हो जाएगा, औसत उत्पाद के बराबर, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे कर कि पूर्ण रोजगार प्राप्ति हेतु प्रभावपूर्ण मांग की कमी को जिस प्रकार जिस उपाय द्वारा दूर किया जाता है क्या कहलाता है। याद रखना आपको जो है इकोनॉमिक्स से जो है लगभग पाँच से छः क्वेश्चन पूछा जाता है, ज़्यादा नहीं पूछेगा, पाँच छः क्वेश्चन से ज़्यादा इकोनॉमिक्स से नहीं रहेगा, ठीक है। इकोनॉमिक्स को भी अच्छे से कवर एक बार कर लेना, हो सके तो आप लोग को टाइम मिलता है तो लुसेंट का ऑब्जेक्टिव में दिया हुआ है, ठीक है, वहाँ से एक बार लुसेंट में इकोनॉमिक्स के सारा क्वेश्चन पढ़ लेना, ठीक है, एक दिन में पूरा खत्म हो सकता है। और आपको दो बजे जो क्लास दे रहे हैं उसमें तो एड कर ही रहे हैं, सारा आपको निचोड़ एड कर रहे हैं, जिसमें आपका GK, science, current affair, Hindi सारा आपको कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा बहुत आप लोगों को खुद पे मेहनत करना पड़ेगा। और बहुत आदमी के देखते हैं यहाँ पे कि दोस्तों भर दिन यूट्यूब पे रहता है। देखिए भर दिन यूट्यूब पे रहने से कुछ नहीं फायदा होगा, ठीक है। आप किसी एक दूसरे का अच्छे से क्लास कीजिए, जो जो आपको पसंद है एक दो गो आदमी का, मतलब जो अच्छा पढ़ाता हो, ठीक है, उसका फॉलो कीजिए उसको, फिर उसके बाद खुद से पढ़िए। जैसे बुक हो गया, बुक लेके पढ़िए, क्या क्या क्वेश्चन आता है उस पर सर्च कीजिए, वो जरूरी है। आप भर दिन किसी जो लाइव हो गया उसका आंसर देंगे, जो लाइव हो गया उसका आंसर देंगे, उस टाइप से कभी तैयारी नहीं होगा, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज़ को। इसलिए फिक्स कीजिए कि कहाँ पढ़ना है और उसी अनुसार से आप लोग पढ़ाई कीजिए, ठीक है, ज़्यादा टाइम आप लोग नहीं देंगे उस पर। तो यहाँ पे देखिए पूर्ण यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि पूर्ण रोजगार प्राप्ति हेतु प्रभावपूर्ण मांग की कमी को जिस उपाय द्वारा दूर किया जा सकता है वो क्या होता है। याद रखना ये जो होता है आपका ये सरकारी व्यय में वृद्धि, सरकारी व्यय में वृद्धि, ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि एक्स जो है पचहत्तर प्रतिशत मामलों में वाई अस्सी परसेंट मामले में सच बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि किसी समान तत्व को बताने बताते समय प्रायिकता क्या होगी, दोनों को एक दूसरे जब विरोधाभास करे, विरोधाभास करे, सिंपल है, यहाँ पे दोनों साइड गुना करके इक्वल कर लेना, फिर इसको निकाल लेंगे, तीस का राइट आंसर आपको निकल जाएगा सात बटे बीस, ठीक है। ऑप्शन से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे कह रहे कि निम्नलिखित में से कौन सा यहाँ पे जो है प्राणी स्तनधारी नहीं है, स्तनधारी यहाँ पे नहीं है। याद रखना इसका राइट आंसर छिपकली, छिपकली एक स्तनधारी में नहीं आता है, ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। बाघ हो गया, चमगादड़, व्हेल, ये सभी क्या स्तनधारी में आता है, ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे कर कि लता मंगेशकर के पिता का क्या नाम था। देखिए लता मंगेशकर के पिता का नाम, और ये क्वेश्चन आपको कब पूछा गया है, बारह बारह एक दो हज़ार बीस को ये क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों। लेकिन इस टाइप का क्वेश्चन इसलिए पूछा जाता है जो फेमस रहता है ना उसका लगभग चीज़ आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। उसका जन्म कब हुआ, मृत्यु कब हुआ, कोई अगर प्राइज मिला है तो वो कब मिला है, उसके पिता का नाम क्या है, घर कहाँ है, सारा चीज़ थोड़ा थोड़ा याद रखना पड़ेगा, ठीक है। क्या है कि आपको जो है जीवनी से भी क्वेश्चन पूछा जाता है एक दो जो फेमस आदमी होता है, ठीक है। तो लता मंगेशकर पता है सभी को, फेमस आपका ये संगीतकार थी। यहाँ पे लता मंगेशकर के पिता का नाम पूछ रहा है, तो याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, तो ये दीनानाथ मंगेशकर, ऑप्शन यहाँ से बी हो जाएगा। लता मंगेशकर को याद रखना भारत रत्न पूछे कब दिया गया, तो दो हज़ार एक में से भारत रत्न मिला है, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे करें कि नल है आपका ए तथा बी, क्या यहाँ पे ए तथा बी एक टैंक टंकी को क्रमशः छः घंटे और नौ घंटे में भर सकते हैं, परंतु सी इसे जो है बारह घंटा में खाली कर सकता है। तो सिंपल है, यहाँ पे क्या करेंगे, एक बटे छः प्लस आपका एक बटे नौ। बेसिक सवाल है दोस्तों, जैसे जैसे हम कर रहे हैं आप करते रहेंगे ना, आपका जरूर मैथ भी कवर हो जाएगा, ठीक है। एक बटे छः प्लस एक बटे नौ, अब माइनस कर दीजिए यहाँ पे एक बटे बारह, ठीक है। अब यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा ये, यहाँ पे एलसीएम लेंगे छत्तीस, छः के छत्तीस, नौ चौके छत्तीस, यहाँ पे जो आपका बारह तिया छत्तीस। देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा ये छत्तीस, यहाँ पे दस में से आपका तीन गया कितना सात, यानी कि छत्तीस बटे सात आपका जो घंटा लगेगा। यहाँ पे जो आपको जो है पूर्णांक में ले आइए, सात पंचे पैंतीस, एक छत्तीस, यानी कि सी आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है, ये भी सवाल आपका एकदम बेसिक है, ठीक है, अच्छे से समझना सभी लोग। देखिए इसमें क्या करना, जब इकाई अंक पूछे क्या होगा तो इसमें चार से आप लोग भाग देंगे, कितना से, चार से, ठीक है। तो देखिए चार छक्के चौबीस, चार एक चार, यानी कि एक शेषफल बच रहा है, जो शेषफल बचेगा और लास्ट अंक पे क्या करना, पावर में कर लेना। तो सात बटे आपका सात पे अगर पावर एक करेंगे तो कितना होगा, सात ही होगा, इसलिए इसका राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से सवाल बनाया भी जाता है, ध्यान रखेंगे इस टाइप के सवाल को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे दिया है इनडायरेक्ट स्पीच करने के लिए, ठीक है। She said hurrah, she said hurrah I have stood first. यहाँ पे जो राइट आंसर होगा पैंतीस का क्या हो जाएगा, तो पैंतीस का यहाँ से बी हो जाएगा, ठीक है। She explained exclaimed with joy that she यहाँ से जो है हेड स्टूड फर्स्ट, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे करें कि भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में शामिल होते हैं, भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में कौन कौन शामिल होता है यहाँ पे आपको बताना है। छत्तीस का राइट आंसर आपको क्या होगा, बी हो जाएगा, ठीक है। संसद के दोनों सदन दोस्तों जो है इसमें शामिल होता है, ठीक है। राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। ये उपराष्ट्रपति का दोस्तों निर्वाचन मंडल है, और याद रखना उपराष्ट्रपति कौन होता है, तो याद रखना राज्यसभा के पदेन सभापति दोस्तों क्या होता है, उपराष्ट्रपति होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्या पूछ रहा है, संघ और राज्यों के मध्य विषयों के वितरण वितरण में साइबर कानून किस सूची में आते हैं। साइबर कानून यहाँ पे कह रहे हैं कि किस सूची में आते हैं, संघ और राज्य के वितरण। तो संघ और राज्य का वितरण कितने अनुसूची में है, तो याद रखना ये अवशिष्ट अनुसूची में आता है। राइट आंसर आपको यहाँ से डी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्या दिया यहाँ पे, दिया है पेसिव वॉइस यहाँ पे करने के लिए, ठीक है। One should keep one's promise, ठीक है। यहाँ पे जो अड़तीस का राइट आंसर होगा ये सी हो जाएगा, ठीक है। Promises should be kept, option यहाँ से सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे करके कौन सा एक अप्रत्यक्ष कर नहीं है, अप्रत्यक्ष कर यहाँ पे नहीं है। कर से संबंधित भी अच्छे से सवाल को याद रखना, ठीक है। एक आपका जो है कर से सवाल संबंधित वीडियो भी आपको अलग से दे देंगे, क्या है कि आपको जो है कर से संबंधित क्वेश्चन पूछा है तो एग्जाम में, हर एग्जाम में आपको एक दो क्वेश्चन यहाँ से जरूर मिलेगा, ठीक है। अप्रत्यक्ष कर यहाँ पे कौन है, यहाँ पे नहीं है पूछ रहा है। उनचालीस का राइट आंसर आपको सी हो जाएगा, निगम कर, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से किस अम्ल के एकत्रित होने से मांसपेशियों में थकान होती है। कितना बार ये क्वेश्चन आया है, मांसपेशी में जो थकान होता है याद रखना लैक्टिक अम्ल के जमाव से, लैक्टिक अम्ल के एकत्रित होने से। राइट आंसर से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे करके पटना उच्च न्यायालय जो है बिहार प्रांत का उच्च न्यायालय स्थापित किया गया था कब, यानी कि पटना उच्च न्यायालय की स्थापना पूछ रहा है कब हुआ, तो याद रखना ये 3 फरवरी 1916 को। ऑप्शन क्या होगा यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, ये ध्यान रखना, कई बार एग्जाम में पूछा गया, ऐसा नहीं है कि इजी क्वेश्चन है तो नहीं पूछा गया है, कई बार ये एग्जाम में पूछा गया, हर एग्जाम में लगभग पूछा जाता है। पटना आपका जो है यूनिवर्सिटी और पटना उच्च विद्या उच्च विश्वविद्यालय, ठीक है। चलिए यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, कुतुबुद्दीन ऐबक का उत्तराधिकारी कौन था। ये जो आपको दो बजे वाला क्लास में ये क्वेश्चन करवाए भी हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक का उत्तराधिकारी दोस्तों याद रखना आराम शाह, क्या होगा ये आराम शाह हो जाएगा, ऑप्शन से ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने याद रखना 1206 में जो है दिल्ली सल्तनत की स्थापना किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसे प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत का प्रतिपादक किया गया, यानी कि दोस्तों जो है कह रहा है कि किसने दोस्तों जो है प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। याद रखना 43 का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, जॉन लॉक। क्या होगा ये जॉन लॉक, ऑप्शन से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है करके भारत के उत्तरी पश्चिमी भाग में शीतकालीन शीतकालीन वृष्टि मुख्य रूप से किस कारण से होती है बताना है। शीतकालीन यानी कि वृष्टि जो होता है दोस्तों ये किस कारण से होती है शीतकालीन में, याद रखना इसका राइट आंसर 44 का क्या होगा ए हो जाएगा, ठीक है। पश्चिमी विक्षोभ के कारण ये आता है। राइट आंसर आपका क्या होगा ए आपका करेक्ट हो जाएगा। उत्तर पश्चिमी है, पश्चिमी विक्षोभ के कारण ये आता है वृष्टि, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, फूलों के संवर्धन के दोस्तों विज्ञान को क्या कहते हैं। फूलों के संवर्धन के विज्ञान को दोस्तों क्या बोलते हैं, तो याद रखना इसका राइट आंसर 45 का सी हो जाएगा फ्लोरिकल्चर। ऑप्शन से क्या होगा सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहे हैं चाचा, चाचा संज्ञा से विशेषण बनाना है, तो संज्ञा के विशेष रूप को हम लोग क्या बोलते हैं विशेषण बोलते हैं। तो यहाँ पे चाचा का आप लोगों को विशेषण बनाना है, क्या होगा, तो चाचा का विशेषण इसका राइट आंसर चचेरा, ऑप्शन से क्या होगा सी आपका करेक्ट हो जाएगा। हिंदी दोस्तों अच्छे से कवर करना, क्या है कि हिंदी आपको 10 के आसपास पूछा जाता है, ठीक है। हिंदी में अगर आप पीछा हो गए मतलब स्कोर आप नहीं कर पाए तो फिर आप बहुत पीछे हो जाएंगे, ठीक है। तो हिंदी को अच्छे से कवर करना, इसीलिए बोल रहे हैं कि दो बजे वाला क्लास कोई मिस मत करना, ठीक है। दो बजे वाला क्लास सभी लोग जरूर ज्वाइन करेंगे, उसमें आपका जो है टॉप मोस्ट जीके हिंदी, उसके बाद आपका साइंस हो गया, उसके बाद आपका करंट अफेयर, सारा निचोड़ के साथ वहाँ पे हम लोग रिवीजन करते हैं, ठीक है, एग्जाम के अकॉर्डिंग, ठीक है, 70 प्लस स्कोर करने के लिए, इसीलिए दो बजे वाला क्लास सभी लोग जरूर ज्वाइन करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, करके निम्नलिखित में से कौन सा यहाँ पे छायावादी कवि का युग का है, यानी कि छायावादी कवि आपसे पूछ रहा है। याद रखना ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जो है ये छायावादी कवि है, ऑप्शन यहाँ से डी हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, करके वर्गीकरण का द्विनाम पद्धति, यहाँ पे वर्गीकरण का दोस्तों यहाँ पे द्विनाम पद्धति की अवधारणा किसने दी? तो द्विनाम पद्धति की अवधारणा किसने दिया? तो याद रखना ये ई हो जाएगा लीनियस। क्या होगा ये? लीनियस हो जाएगा, ऑप्शन से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। अकॉर्डिंग टू 2013, 14, 15 का जो हम लोग यहाँ पे प्रीवियस ईयर लगाए थे उससे थोड़ा सा यहाँ पे मॉडरेट किया है, ठीक है। ऐसा मत लेके चलना कि बहुत ईजी क्वेश्चन पूछेगा, 50 क्वेश्चन ईजी पूछेगा, लेकिन 50 के बाद आप लोगों को बनाना पड़ेगा, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज़ को। इसीलिए बोलते हैं मेहनत कीजिए, दो महीना है, दो महीना जम के मेहनत कीजिए दोस्तों, फिर आपका देखिए पूरा हो जाएगा सपना, ठीक है, रिजल्ट भी हो जाएगा, वर्दी भी मिलेगा, जरूर मिलेगा, ठीक है। इसलिए दो महीना अच्छे से तैयारी कीजिए। इसलिए आठ बजे मिशन वर्दी बैच जरूर लगाएंगे, उसके बाद आपको जो है दो बजे क्लास करेंगे, फिर आपको यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना है, पूरा रणनीति के साथ तैयारी करेंगे, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट होगा, ठीक है। कोई चीज़ में रणनीति बहुत जरूरी होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, करें कि एक घन के आयतन में अनुमानित परिवर्तन क्या होगा जिसकी यहाँ पे एक भुजा x है और यहाँ पे जो उसमें वृद्धि तीन प्रतिशत की वृद्धि हो रही है। तो यहाँ पे दोस्तों घन का जो आयतन होता है क्या होता है, आपका भुजा क्यू होता है। तो यहाँ पे भुजा आप एक्स दिया है तो आपका पहला आपको जो आयतन कितना हो जाएगा, ये एक्स क्यू मीटर हो गया, एक्स क्यू मीटर क्यू हो गया। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, दूसरा में कर रहा है कि एक सौ तीन परसेंट की वृद्धि कर रहा है, तो यानी कि हंड्रेड परसेंट होता है यहाँ पे, तो एक सौ तीन की वृद्धि कर रहा है, तो एक सौ तीन यहाँ पे एक्स हो गया, ठीक है। इसका क्या करेंगे, क्यूब करेंगे तो आपको कितना निकल जाएगा ये, आ, इस पे बट्टे आपको यहाँ से जो है हंड्रेड कर लेना है, प्रतिशत यहाँ पे दिया है, हंड्रेड हो गया। अब इसको अगर तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ये एक पॉइंट आपको जो है जीरो तीन का जो आपको क्या निकल जाएगा, स्क्वायर निकालना है एक पॉइंट जीरो तीन का। फिर यहाँ से अगर करेंगे स्क्वायर तो यहाँ पे कितना निकल जाएगा, एक पॉइंट आपका जो है जीरो नौ दो सात एक्स क्यू इतना निकलेगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसमें से आपको ये एक्स को घटा लेना, वही आपका क्या होगा, वृद्धि होगा, तो घटाएंगे तो आपको कितना आएगा, जीरो पॉइंट नौ एक्स क्यू आपका मीटर क्यू, ऑप्शन यहाँ से डी हो जाएगा, ठीक है। मीटर क्यू क्यों लगता है, क्योंकि ये आयतन पूछ रहा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, कि निम्नलिखित में से कौन सा एक स्वपोषी घटक नहीं है, स्वपोषी घटक यहाँ पे कौन सा एक नहीं है। तो देखेंगे इसका राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, सी हो जाएगा, अपघटक, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, ये सवाल आपको कितना बार बताया, और यहाँ पे अगर क्लियर कर दे तब तो टेंशन ही नहीं, अगर लाभ भी पूछ दे या हानि भी पूछ दे, लाभ या हानि रहे तब थोड़ा सा सोचना पड़ेगा। यहाँ पे क्या पूछ रहा है, करे कि 20 पेनों की कीमत 25 पेनों के विक्रय मूल्य के बराबर है, ठीक है, तो कुल हानि प्रतिशत कितना होगा। यहाँ पे देखिए कितने पेन के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो यहाँ पे 20 है, इधर आपका यहाँ पे क्या है 25 विक्रय मूल्य के बराबर, यानी कि यहाँ से इसको हानि कितना हो रहा है, तो यानी कि 5 का हानि हो रहा है, कितना का, 5 का, ठीक है। गुना आपको क्या हो जाएगा, ये हंड्रेड हंड्रेड हो गया। आप देखिए आपको यहाँ से समझना पड़ेगा, देखिए 25 पेनों के विक्रय मूल्य के यहाँ पे जो है बराबर है कितना, तो 20, यानी कि 5 तो हानि हुआ, लेकिन आपको यहाँ से 25 आपका क्या हो जाएगा, ये सीपी हो जाएगा, ठीक है। 25 आपको ये सीपी, क्योंकि आपका इसके बराबर कर है, यहाँ से काट दीजिए, सीपी आपका कितना हो गया, 25 हो गया, 25 हो गया, 25 चौके यहाँ से 100, पाँच चौके 20, 20 प्रतिशत इसका राइट आंसर, ठीक है। ऑप्शन क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, कि निम्नलिखित में से कर्मवाच्य करें कि कर्मवाच्य वाक्य का चयन करें। कर्मवाच्य का यहाँ पे चयन करेंगे तो इसका राइट आंसर आपको निकल जाएगा बी, ईश्वर द्वारा हमारी रक्षा की जा जाती है। ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे करके निम्नलिखित में से कौन नकारात्मक स्वतंत्रता की प्रतिपादक है। नकारात्मक स्वतंत्रता का प्रतिपादक यहाँ पे कौन है, तो याद रखना इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है, यानी कि आयशाह यहाँ पे बर्लिन, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, आसमान का दोस्तों रंग जो है नीला होने का कारण क्या है। आसमान का रंग नीला दोस्तों दिखाई जो देता है ये क्यों देता है, तो याद रखना ये प्रकाश के परिकिरणन के कारण, प्रकाश के परिकिरणन के कारण, ऑप्शन बी हो जाएगा। ये सब क्वेश्चन अच्छे से ध्यान में रखना है, ठीक है, क्योंकि इसमें कंफ्यूजन होता है ज़्यादा, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, कि इंग्लैंड में किस वर्ष में यहाँ पे जो है ग्लोरियस रेवोल्यूशन, यानी किसी को बोलते हैं गौरवशाली क्रांति, और कितना बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया, डायरेक्ट पूछ देगा कि इंग्लैंड में गौरवशाली क्रांति कब हुआ था, तो याद रखना ये कब हुआ था, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा 1688 ईस्वी में, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है करके कोशिका भित्ति डैश कोशिका में अनुपस्थित होती है, अनुपस्थित होती है यहाँ पे पूछ रहा है, ठीक है, तो कोशिका भित्ति किस में नहीं होता है, तो याद रखना ये जंतु में, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे, प्रथम उप प्रधानमंत्री पूछ रहा है, ठीक है, याद रखना सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है, ये अंतरिम सरकार की बात कर रहा है, ध्यान रखना चीज को, ठीक है, इसका राइट आंसर यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि since the keys are with my mother I dash you money, यहाँ पे राइट आंसर इसका क्या होगा, तो इसका राइट आंसर यहाँ से ई हो जाएगा, can not lend, option यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है यहाँ पे करके ऑक्साइड के अम्लीय गुण का सही क्रम बताना है। अम्लीय गुण का सही क्रम अगर निकालेंगे तो आपको यहाँ से निकलेगा क्या, तो डी निकल जाएगा, ठीक है, उनसठ का जो डी निकलेगा, ठीक है, एन टू ओ फाइव यहाँ पे बड़ा है एस ओ टू से, फिर बड़ा है ये एस ओ टू के से सी ओ टू से, फिर बड़ा है सी ओ टू के से सी ओ से, राइट आंसर यहाँ से डी हो जाएगा। और इसको याद रखना, क्रम को अच्छे से पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है यहाँ पे करे कि यदि सरल रेखीय पूर्ति वक्र दोस्तों करे कि कीमत अक्ष को काटता हो काटता है तो करे कि पूर्ति की लोच क्या होगी, तो पूर्ति की लोच दोस्तों याद रखना क्या होगा, तो इसका राइट आंसर यहाँ से बी हो जाएगा, इकाई से अधिक, ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे करे कि नीचे लिखे अक्षांशों में से भारत के मुख्य भूमि से गुजरने वाला अक्ष, यहाँ पे देखिए ध्यान रखना, यहाँ पे गुजरने वाला अक्ष पूछ रहा है जी, ठीक है, और यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट आपका जो है कोण बनता है, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पे इकसठ का जो राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, यानी कि ए आपको जो दिया गया क्वेश्चन आपका बारह एक दो हज़ार बीस का ये ऑप्शन भी दिया हुआ है, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंग आंसर भी आपका यहाँ से ए आता है, तो ठीक है, तो ध्यान रखना है ओनली, लेकिन आपका ये अलग अलग आपका जो है ये उत्तरी अक्षांश दक्षिणी अक्षांश का होता है मान, ठीक है, डिग्री में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, चूज द करेक्ट ऑप्शन, क्या पे choose the correct option, formal register are often use to create a tone of objective, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, बासठ का, बासठ का ए हो जाएगा, ठीक है, नरेशन, ऑप्शन से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि मेहरू निसा मेहरू निसा परवेज को निम्नलिखित में से किस सम्मान से सम्मानित किया गया? मेहरू निसा परवेज को दोस्तों किस सम्मान से प्रवासी सम्मानित किया है? तो पद्मश्री से। ऑप्शन क्या होगा यहाँ से? सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन एक प्राथमिक उपभोक्ता है? प्राथमिक उपभोक्ता यहाँ पे बताना है क्या है, तो याद रखना ये हिरन, हिरन यहाँ पे एक प्राथमिक उपभोक्ता में आता है। ऑप्शन यहाँ से बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन एकांकी संकलन विष्णु प्रभाकर जी का नहीं है? यानी कि कौन इसमें एक संकलन है जो विष्णु प्रभाकर का जो है यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे पैंसठ का राइट आंसर क्या होगा? तो सी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से बादलों के पार, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये आपका नहीं है। बाकी इंसान याद रखना क्या हुआ दोषी था, प्रकाश और परछाई, प्रकाश और परछाई एग्जाम में भी पूछा जाता है, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी गैस जो है धरातल पर तापमान की वृद्धि के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी है? तापमान के वृद्धि के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी है, तो याद रखना छियासठ का राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। Carbon dioxide, carbon dioxide option यहाँ से बी आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, बोर की परिकल्पना के अनुसार एनवे स्थिर कक्षक का कोणीय संवेग क्या होगा? इसका जो कोणीय संवेग होगा ये फॉर्मूला है, याद रखना, ये एन एच बट्टे टू पाई, क्या होगा ये एन एच बट्टे टू पाई, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, क्षार धातुओं में डैश है। देखिए क्षार धातु यहाँ पे पूछ रहा है, अड़सठ का राइट आंसर आपको डी हो जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एन एस टू और एन पी वन होता है, वो क्षारीय धातु होता है। ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे देखिए लिनाक रबकस आपको याद करवाए थे आपको जो है आवर्त सारणी में, लिनाक रबकस। देखिए जलीय विलयन में क्षार धातुओं की अपचायक सामर्थ्य का यहाँ पे सही क्रम बताना है। लिनाक रबकस जिसको याद होगा, जिसको ये बन जाएगा उसको, ठीक है, इसका राइट आंसर यहाँ से बी निकल जाएगा, ठीक है। लिनाक रबकस हो गया ना, लिनाक यहाँ पे इस तरह से आता है, ये एल आपका इधर हो गया, एन आपका हो गया, फिर आपका यहाँ से के हो गया, फिर आर ए आर बी, फिर सी एस। इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। सही क्रम आपसे एक प्रकार से पूछ रहा था, ऑप्शन बी हो जाएगा। ये आपका जो है क्षार धातुीय है, ठीक है, क्षार धातुीय याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे करके रक्त का थपका जो है जमने के लिए आवश्यक विटामिन, ये क्वेश्चन जो आपको देखिए पूछा गया 2020 का ये क्वेश्चन पेपर है प्रीवियस ईयर का, ठीक है। कौन से यहाँ पे रक्त का थप्पा जमने के लिए आवश्यक विटामिन है, तो याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, सी हो जाएगा, विटामिन के, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। और याद रखना दोस्तों आपसे पूछे कि कौन सा विटामिन जल में घुलनशील होता है, तो याद रखना बी और सी, बी और सी जल में घुलनशील विटामिन है, ठीक है। बाकी बात जो भी विटामिन बचता है वो याद रखना वसा में घुलनशील होता है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे करें कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम कब पारित हुआ था। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम दोस्तों कब पारित हुआ था, तो याद रखना ये 18 जुलाई 1947 को ये पारित हुआ था। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन स्वतंत्र पूछे तो याद रखना 15 अगस्त 1947 को, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, आ, ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत का कुचालक है। विद्युत का यहाँ पे कुचालक पूछ रहा है, याद रखना प्लास्टिक एक जो है विद्युत का यहाँ पे कुचालक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। और विद्युत का यहाँ पे सबसे ज्यादा सुचालक जो होता है ये चांदी होता है, ठीक है, चांदी होता है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट देखेंगे, केंद्रीय प्रवृत्ति का सर्वाधिक लोकप्रिय एवं सर्वाधिक प्रयुक्त माप बताना क्या है। केंद्रीय प्रवृत्ति का यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, ए हो जाएगा, ठीक है, माध्य क्या होगा, ये माध्य, ऑप्शन से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे करें कि लोकसभा का अध्यक्ष अपना त्याग पत्र प्रेषित करता है किसे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। लोकसभा का गठन याद रखना कितने अनुच्छेद में, इक्यासी अनुच्छेद में होता है, ठीक है। इसका राइट आंसर यहाँ से सी हो जाएगा, ठीक है, लोकसभा के उपाध्यक्ष को देता है, ठीक है। यानी कि अगर दोस्तों लोकसभा का अध्यक्ष अगर त्याग पत्र देगा तो लोकसभा के उपाध्यक्ष को, ऑप्शन क्या होगा, सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि चंद्रधर, क्या यहाँ पे चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी उसने कहा था, देखिए उसने कहा था का नायक पूछ रहा कौन है, तो उसने कहा था का अगर पूछे आपसे कि लेखक कौन है तो याद रखना चंद्रधर शर्मा गुलेरी, इसका नायक पूछ रहा है तो याद रखना ये लहना सिंह। ऑप्शन क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि एक नाव की स्थिर चाल में गति 22 किलोमीटर प्रति घंटा है, स्थिर चाल में, ध्यान से क्वेश्चन को देखेंगे, इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है। धारा की दर 4 किलोमीटर प्रति घंटा है, धारा की दर कितना है, 4 किलोमीटर प्रति धारा। धारा के विपरीत चाल, तो विपरीत जब भी दोस्तों रहे तो क्या करेंगे, ये दोनों में से घट जाएगा, यानी कि 18 बच गया, 18 किलोमीटर प्रति घंटा डायरेक्ट। अगर यहाँ पे अगर पूछता धारा की चाल तो आपको कितना हो जाता है, 18 किलोमीटर प्रति घंटा। लेकिन ये कह रहा है कि 15 मिनट में ये कितना चलेगा, तो 15 मिनट में कितना चलेगा, तो 15 मिनट है लेकिन इधर क्या है घंटा है, तो इसको भी घंटा में बदल लीजिए, तो पंद्रह बटे साठ हो गया, ठीक है। इसको आप काटिए, पंद्रह चौके साठ और यहाँ पे अगर भाग देंगे तो चार चौके सोलह, चार पंचे बीस, यानी कि चार पॉइंट पाँच किलोमीटर निकलेगा। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, सी आपका करेक्ट हो जाएगा। एकदम बेसिक सवाल है, समझते जाएंगे हंड्रेड परसेंट आपको बनेगा मैथ, ठीक है। अनेकार्थ शब्द क्या है, अनेकार्थ शब्द यहाँ पे चुनेंगे, ठीक है। इसका राइट आंसर यहाँ से कल, कल हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पूछ रहे हैं भारी जल का अनुभार, भारी जल का सूत्र क्या होता है, डी टू ओ, ठीक है। डी टू ओ यानी कि देखिए डी जो आपका होता है ये आपका जो है हाइड्रोजन का दूसरा समस्थानिक है, तो इसलिए इसका जो भार होता है आपका दो होता है, दो दूना चार, दो दो अणु है तो दो दूना चार हो गया, और आपका ऑक्सीजन का कितना होता है तो सोलह, सोलह चार आपका कितना हो गया बीस। राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। यूरे दोस्तों इसका खोज किया, यूले, ठीक है, ध्यान रखना।
चलिए आगे बढ़ते हैं। राज्य चुनाव आयुक्त को हटाया जा सकता है। राज्य चुनाव आयुक्त को दोस्तों कौन हटा सकता है? तो याद रखना ये डी, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया के समान है। ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे कह रहे कि कोशिकीय, क्या यहाँ पे कोशिकीय पूर्ण सख्तता की अवधारणा प्रस्तुत करने वाले वैज्ञानिक है। याद रखना अस्सी का राइट आंसर क्या होगा, सी हो जाएगा, हेबरलैंड। क्या होगा ये, हेबरलैंड। ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे कह रहे कि सापेक्षण बहुलक, सापेक्षण बहुलक का उदाहरण है। सापेक्षण बहुलक का यहाँ पे उदाहरण पूछ रहा है तो इक्यासी का राइट आंसर आपको बी हो जाएगा, टेरिलिन। क्या होगा ये, टेरिलिन। ऑप्शन यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, सभी क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट रहेगा, क्या क्या आपको जो है याद रखना। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कभी कभी रिपीट होता है, चार पांच क्वेश्चन रिपीट भी होता है, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे जिसको डायरेक्ट अगर करेंगे तो इसका जो मान निकलेगा तो ये बेरासी का बी निकल जाएगा, ऑप्शन यहाँ से बी निकल जाएगा, n into n plus one into n plus two बटे सिक्स। ठीक है, इसका डायरेक्ट आपको pdf से लेके जो इसको बनाना है और समझना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यूरोप के किस प्रथम वैज्ञानिक ने खोज की पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है। पृथ्वी जो है सूर्य का चक्कर लगाती है, तो तिरासी का राइट आंसर से ए हो जाएगा, कॉपरनिकस। क्या होगा, कॉपरनिकस। ऑप्शन यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ध्यान रखना, सूर्य यहाँ पे पृथ्वी जो है सूर्य की चक्कर लगाती है, ये किसकी कौन खोज किया, तो कॉपरनिकस। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे एड्स एक डैश जनित रोग है। एड्स दोस्तों आपको याद रखना है कौन सा जनित रोग है, तो ये सी हो जाएगा, विषाणु। आप लोगों को पता होगा एड्स जो होता है H I V virus, H I V virus, तो वायरस आपका विषाणु हो गया, ऑप्शन सी हो जाएगा। विषाणु का खोज इवान वस्की ने किया है, याद रखेंगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे दोस्तों क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे कह रहे हैं कि दक्षिणी गोलार्ध में व्यापारिक पवन दोस्तों जो बहने की दिशा क्या होती है, यानी कि दक्षिणी गोलार्ध में जो व्यापारिक पवन दोस्तों बहती है ये किस दिशा में बहती है, याद रखना इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व, उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व, ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, कि रासायनिक परिवर्तन K C L O three, क्या यहाँ पे K C L O three, K C L में क्लोरीन का जो है ऑक्सीकरण संख्या पूछ रहा है कितना होगा। देखिए के सी एल में ऑक्सीकरण की संख्या यहाँ पे कितना हो जाएगा क्लोरीन का, तो याद रखना इसका जो है बी हो जाएगा, यानी कि छह यहाँ से घट जाएगा। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे क्या पूछ रहा है, कर कि निम्नलिखित में से कौन से जिले में बांसकुंड बांध स्थित है। बांसकुंड है यहाँ पे, तो बांसकुंड याद रखना ये कहाँ है, तो ये लखीसराय। कहाँ हो जाएगा, लखीसराय में, ऑप्शन यहाँ से डी हो जाएगा। और याद रखना बिहार से आपका ये क्वेश्चन है तो पूछे जाने की चांस रहेगा, ध्यान रखना, ऑप्शन यहाँ से डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, कि यदि किसी वस्तु का वेग दुगना कर दिया जाए तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगा। यानी कि अभी दोस्तों पहले हम लोग देखे हैं इसका जो है काइनेटिक एनर्जी यानी कि गतिज ऊर्जा बराबर क्या होता है फार्मूला, तो वन बटे टू एम we square. क्या होता है, वन बटे टू एम we square. अब देखिए यहाँ पे क्या करा है, तो वेग करे दुगुना कर दिया जाता है। दुगुना अगर करेंगे दोस्तों यहाँ पे तो वन बटे टू और एम और यहाँ पे टू भी आपका जो है स्क्वायर हो गया। ठीक है, अब इसको अगर करेंगे तो वन बटे टू और यहाँ पे एम भी और स्क्वायर, यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा गुना चार। यहाँ पे देखिए दो दुना चार, यानी कि ये चार आपका जो है वेग का जो है गुना हो जाएगा, ठीक है। गतिज ऊर्जा क्या होगा, ये चार गुना। राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सभी को बनाएंगे दोस्तों कॉपी में, ठीक है, इस टाइप का सवाल आपसे पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, करे कि choose the correct option the underline यहाँ पे जो दिया है, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है कि young man was over headed and year in love with her, तो इसका जो राइट आंसर होगा ये ए हो जाएगा, कंप्लीटली ऑप्शन यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी कि इसके जगह पे कंप्लीटली ऑप्शन यहाँ से ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या दिया है, फ्रांस में पेरिस कम्यून, क्या यहाँ पे फ्रांस में पेरिस कम्यून की स्थापना कब हुई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, वर्ल्ड हिस्ट्री से भी दोस्तों आपको क्वेश्चन पूछा जाता है, कम से कम तीन चार क्वेश्चन आपका वर्ल्ड हिस्ट्री से भी पूछा जाता है, ठीक है। दो बजे वाला क्लास में पूरा हम लोग जो है रणनीति के साथ तैयारी कर रहे हैं, सारा चीज आपको दो बजे वाला क्लास में करवा देंगे, ठीक है। बस ध्यान से आप लोगों को पूरा जो है दो महीना तीनों क्लास को आप लोगों को लगाना है, ठीक है। आठ बजे सुबह में मिशन वर्दी बैच, दो बजे आपको जो है दोपहर में जो है आपको लाइव क्लास जोड़ना है, फिर आपको साढ़े पांच बजे आके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाना है, ठीक है। सारा चीज को यहाँ पे हम लोग रणनीति के तहत तैयारी कर रहे हैं, तो इसीलिए सभी लोग जो है अच्छे से लगाएंगे और दो महीना बंद कमरे जैसा फील होके तैयारी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पेरिस कम्यून की स्थापना दोस्तों फ्रांस में कब की गई थी, याद रखना ये वर्ष अठारह सौ इकहत्तर, ऑप्शन यहाँ से सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया है फिल इन द ब्लैंक, ठीक है, यहाँ पे अप्रोप्रिएट आंसर, ठीक है। सोहन से that it is better to dash in the present, तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा ये क्या होगा, डी हो जाएगा, लीव, ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, करके गांधी सागर बांध निम्न में से किसका हिस्सा है, तो गांधी सागर बांध याद रखना ये चंबल परियोजना का, राइट आंसर आपका ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ये सारा क्वेश्चन आपको दो बजे वाला क्लास में करवाते जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहा है, कौन सा एक अकोशिकीय जीव है, अकोशिकीय यहाँ पे जीव पूछ रहा है, याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, विषाणु, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे क्या पूछ रहा है, करेक्ट यहाँ पे कि मोमबत्ती का जलना निम्नलिखित में से किस परिवर्तन का उदाहरण है, तो मोमबत्ती का जलना याद रखना इसका जो राइट आंसर होगा ये सी हो जाएगा, ठीक है। ये आपका दोनों होता है, ठीक है, यानी कि रासायनिक और भौतिक दोनों में आता है, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, कि नील हरित शैवाल, क्या यहाँ पे नील हरित शैवाल है, तो नील हरित शैवाल आपका क्या हो जाएगा, तो याद रखना ये सी हो जाएगा, स्वपोषी, क्या होगा ये स्वपोषी, ऑप्शन सी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, कि निम्नलिखित में से कौन सा घटक जो है अरब सागर को लगभग दो बराबर भागों में बांटता है, कौन सा कटक यहाँ पे है, तो कौन सा कटक दोस्तों आपको अरब सागर में दो बराबर भाग में लगभग बांटता है, तो याद रखना इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, ये कार्ल्स कार्ल्सबर्ग कटक, ठीक है, याद रखना ये सभी क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, करे कि किस वर्ष में बिहार औद्योगिक क्षेत्र विकास अधिनियम पारित हुआ। देखिए बिहार से संबंधित क्वेश्चन और बिहार से संबंधित क्वेश्चन आपका जो है लगभग पांच से छह क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज को। तो यहाँ से राइट आंसर इसका क्या होगा, तो बी हो जाएगा उन्नीस सौ चौहत्तर में, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, करके निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपका सही नहीं है, कौन सा कथन यहाँ पे सही नहीं है, तो यहाँ पे देखेंगे कौन सा कथन आपका सही नहीं है, ठीक है। यहाँ पे क्या कह रहा है कि 2011 में बिहार में साक्षरता दर पंजाब से कम थी, ये आपका क्या है, बिल्कुल आपका सही है, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है यहाँ पे, यहाँ पे कह रहा है कि 2011-12 में बिहार में गरीबी का गरीबी रेखा के से नीचे का प्रतिशत पंजाब से अधिक था, ये भी आपका सही है, यानी कि गरीब ज़्यादा है पंजाब से। उसके बाद क्या करें कि 2016 में बिहार में शिशु मृत्यु दर पंजाब से अधिक है, ये भी आपका सही है, ठीक है। यहाँ पे जो आपका डी नंबर ऑप्शन है ये आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। गत पाँच वर्षों से बिहार में चालू कीमत पर विश्व युद्ध रा, विश्व क्या है यहाँ पे विशुद्ध राजस्व घरेलू उत्पाद 2011-12 की श्रृंखला में वृद्धि जो है पंजाब से कम रही, ये आपका क्या है गलत हो जाएगा, ठीक है। डी यहाँ से आपका रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, करें कि एक अणु के दो क्रमिक संगठनों के संगठनों के मध्य करें कि उसके द्वारा चलित औसत दूरी को क्या कहते हैं। इसके चलित दूरी को दोस्तों क्या कहते हैं, तो याद रखना सी हो जाएगा, मध्य मुक्त पथ। क्या कहलाता है ये, मध्य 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 मुक्त पद, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे कह रहे हैं कि गण गन्ना याचक, यहाँ पे गन्ना याचक उपयोगिता दृष्टिकोण के अंतर्गत कौन सी यहाँ पे जो है मान्यता नहीं होती है, कौन सी यहाँ पे मान्यता नहीं होती है, ये आपका डी हो जाएगा, उपभोक्ता की यहाँ से जो है अविवेकशीलता, ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये था आपका previous year question Bihar police का, ये आपका जो एग्जाम हुआ था बारह एक बारह एक दोस्तों आपको जो है 2020 में ये एग्जाम हुआ था, उसी का आपका जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये, ठीक है। I hope कि ये सेशन आप लोगों को अच्छा लगा। अच्छा लगा तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लाइक कर देना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, ठीक है। और आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करना, और जो भी इस चैनल पर नए हैं चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना, ठीक है। दो महीना दोस्तों आप लोग तैयारी कीजिए अच्छे से, ठीक है, बस इतना ही बोलेंगे, दो महीना मन से आप लोग तैयारी कीजिए, फिर आपका जो है लाइफ स्टाइल चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अब नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।